राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हमें कौन सी ऐसी वस्तुएं हैं जो कि सीधे ही हमें किसी के हाथ में नहीं देनी चाहिए। इससे घर की बरकत और लक्ष्मी दोनों ही चली जाती हैं। पहली तो जो चीज़ हमें किसी के हाथ में सीधा नहीं देनी चाहिए वो है चावल। चावल हमें कभी भी किसी के हाथ में अपने हाथों से उसके हाथों में नहीं देने चाहिए, क्योंकि चावल लक्ष्मी माँ का ही स्वरूप है। जैसे ही हम चावल अपने हाथ से किसी के हाथ में रखते हैं तो इससे घर की लक्ष्मी पर प्रभाव पड़ता है और हमारा जो व्यापार है उसमें या नौकरी में कहीं भी कोई ना कोई अड़चने ज़रूर आती हैं। दूसरी जो चीज़ है वो है दही। दही हमें कभी भी किसी को नहीं देना चाहिए। शाम के समय तो बिल्कुल भी किसी को भी नहीं देना चाहिए। इससे भी माँ लक्ष्मी रुष्ट होती है और हमारे घर के धन पर प्रभाव पड़ता है। और अगली जो चीज़ है वो है नमक। नमक भी हमें किसी के अपने हाथ से किसी के हाथ में नहीं रखना चाहिए। इससे भी जो घर की लक्ष्मी है और बरकत है वो चली जाती है। और नमक को शाम के समय तो बिल्कुल भी किसी को नहीं देना चाहिए। दही और नमक ना तो शाम को किसी को देने चाहिए, ना ही इन्हें शाम को खरीदना चाहिए। इन दोनों को दिन रहते ही हमें खरीद लेना चाहिए। अगली जो चीज़ है वो है सुई। सुई हमें जो सिलने वाली सुई होती है वो कभी भी सीधे अपने हाथ से किसी के हाथ में नहीं देनी चाहिए। इससे भी घर की बरकत पर प्रभाव पड़ता है। और जो अगली वस्तु है वो है हरी मिर्च। हरी मिर्च हमें कभी भी किसी को नहीं देनी चाहिए। इससे हमारे रिश्तों में खटास आती है और जिसे हम देते हैं उससे हमारा लड़ाई झगड़ा अवश्य ही होता है। इसलिए हमें हरी मिर्च भी कभी भी किसी को नहीं देनी चाहिए। अगली जो वस्तु है वो है आटा। आटा भी हमें कभी भी किसी के हाथ में सीधा अपने हाथ से नहीं देना चाहिए। अगर हमें दान भी करना है तो जैसे किसी लिफाफे में या किसी बर्तन में डालकर हम उसे जिसको दान करना है उसे दे सकते हैं, लेकिन सीधा अपने हाथ से दूसरे की झोली में या हाथों में आटा नहीं देना चाहिए।
इससे भी जो घर की बरकत है वो चली जाती है और माँ लक्ष्मी रुष्ट होती है। अगली जो वस्तु है वो है चीनी। चीनी हमें कभी भी किसी को सीधे अपने हाथ से उसके हाथ में नहीं देनी चाहिए। ये भी आप अगर बहुत ही ज़रूरी हो तो किसी लिफाफे में डालकर अगर दूसरे वाले, सामने वाले व्यक्ति को ज़रूरत है तो दे सकते हैं या किसी कटोरी या किसी और बर्तन में दे सकते हैं, लेकिन सीधी अपने हाथ से उसके हाथ में नहीं देनी चाहिए। इस तरह से ये कुछ चीज़ें हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए और कभी भी अपने हाथों द्वारा किसी की झोली या हाथ में नहीं देनी चाहिए। आशा है कि आपको मेरा ये वीडियो लाभप्रद सिद्ध होगा। इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।